Hello students, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम GK OLYMPIAD CLASS 5 का SAMPLE PAPER देखेंगे। आपके GK OLYMPIAD में 50 क्वेश्चंस हर साल आते हैं और 1 आवर टाइम दिया जाता है। इसका डेट मैंने पहले SOF OLYMPIAD का वीडियो डाला है, मेरी 3 वीडियो से पहले, उसमें देख सकते हैं। हर ओलंपियाड का मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है किसमें कितना क्वेश्चन आता है और एग्ज़ाम किस डेट में होगा। तो GK OLYMPIAD का शायद एक 19 सितंबर था और एक डेट अक्टूबर में था। तो पैटर्न इसका यही रहता है, जनरल अवेयरनेस, आपका जीके कितना स्ट्रॉन्ग है, 30 क्वेश्चन वहाँ से आता है। उसके बाद करंट अफेयर, हाल फिलहाल में क्या चल रहा है, 2024 का करंट अफेयर इसमें आता है, मतलब 8 महीने का करंट अफेयर। तो 8 महीने में जैसे लोकसभा इलेक्शन हुए थे, नए मिनिस्टर्स बने थे, उसके बाद ओडीआई वर्ल्ड कप हो चुका है और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो चुका है, ओलंपिक हो चुके हैं, किसी नए देश के प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, कहाँ कौन सा इवेंट हुआ, जी ट्वेंटी इवेंट हुआ था अभी हाल ही में, तो ये सब उसमें करंट अफेयर्स में आता है। लाइफ स्किल में आपको क्या करना चाहिए, डोंट और do, what should you do, इस ये चीज़ें आती हैं। अचीवर सेक्शन थोड़ा डिफ़िकल्ट पार्ट होता है ये, हालांकि दिमाग थोड़ा लगाया जाए तो इसके आंसर्स सही हो जाते हैं। 5 क्वेश्चन 3 मार्क्स के होते हैं, तो आपकी अच्छी रैंक दिलाने के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं अगर आप पांचों क्वेश्चन को सही कर पाते हैं तो। इसका सिलेबस भी दे रखा है, our body and health से रिलेटेड आएगा, तो बॉडी का आपको डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में थोड़ा पता होना चाहिए, उसका पिक्चर देख के ये उससे पूछते हैं। प्लांट्स एंड एनिमल्स के बारे में आएगा, सबसे बड़ा सबसे छोटा जीव ऐसे। इंडिया एंड वर्ल्ड वही है, करंट अफेयर्स में रहता है ये सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कंट्री और उनका कैपिटल, उनकी करेंसी और ये सब आता है, कौन सा कंट्री किस कॉन्टिनेंट में है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा रहेगा, कौन सा नई खोजें हुई हैं, discoveries. Environmental and its conservation से रिलेटेड आता है ग्रीन ओलंपियाड, इससे रिलेटेड मैंने ग्रीन ओलंपियाड का वीडियो बना रखा है, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। लैंग्वेज और लिटरेचर से आएगा, किस लैंग्वेज में कौन सा हाईएस्ट अवार्ड मिलता है। एंटरटेनमेंट का रहता है, स्पोर्ट्स का रहता है, स्पोर्ट्स में मेनली ये टेनिस पर फोकस करते हैं। टेनिस के 4 टूर्नामेंट होते हैं, खासकर ऑस्ट्रेलियन ओपन, यूएस, फ्रेंच, तो वो आपको देखना चाहिए। मैथ्स फन थोड़ा सा इसमें मैथमेटिक्स भी रहता है। स्किल्स, लाइफ स्किल्स में moral values, flexibility, emotional intelligence, decision making, puzzle वगैरह और ये सब आता है करंट अफेयर्स। तो चलिए हम देखते हैं इसमें फर्स्ट क्वेश्चन। ये तो बस एक सैंपल है, मतलब इस यहाँ आपको 10 ही क्वेश्चन मिलेंगे। इन 10 क्वेश्चन से रिलेटेड आपको कम से कम 40-50 क्वेश्चन रेडी करने हैं, तब आपका स्कोर अच्छा बन पाएगा। और ज़्यादा के लिए आप मेरे लास्ट ईयर की प्लेलिस्ट IGKO 2023-24 GK olympiad solution, मेरी तीन चार प्लेलिस्ट है, वहाँ जाके आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आराम से देख सकते हैं, उधर सॉल्यूशन भी है। तो जो भी फर्स्ट पार्ट था इसका जनरल अवेयरनेस, ये वाला थर्टी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हर साल रिपीट होते हैं, तो मेरे तीन चार क्वेश्चन मिलेंगे क्लास फोर एंड फाइव आप दोनों को देखना, उनमें से क्वेश्चन हर बार रिपीट हुआ आपको मिलेगा। तो वो वो वीडियोज़ आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेंगी, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, जैसे first question, I am a flightless bird native to Africa, Africa में पाया जाता है ये। I lay the largest egg, सबसे बड़ा अंडा कौन सा एनिमल, कौन सा बर्ड देता है? तो ऑस्ट्रिच, सबको पता है इसका <coughs> ऑस्ट्रिच। और ये क्या है, इसके पंख होते हैं मगर ये उड़ नहीं पाता। उसके बाद second question, a new state has been carved out of the old state of Andhra Pradesh. Andhra Pradesh से एक नया स्टेट बना था तेलंगाना। आंध्र प्रदेश के ऊपर में तेलंगाना बना, नीचे में आंध्र प्रदेश रहा। Third question, identify the name of adventure sports on in the given picture. ये क्या है, स्काई डाइविंग है, स्कूबा डाइविंग है, क्या है ये चीज़? तो इसका पूछा गया है, ये है पैरासेलिंग। पैरासेलिंग, स्काई डाइविंग अलग होता है, स्कूबा डाइविंग क्या है, पानी में होती है। उसके बाद fourth question, who won the Sangeet Natak Akademi Amrit award. तो ये अवार्ड चार पांच दिए जाते हैं, जैसे फिल्मों में भी best Filmfare, best film of the year award, ये भी आपको देखना। लास्ट ईयर मैंने करंट अफेयर की वीडियो बनानी थी, तो उसमें मैंने स्पेशल डाला था कि फिल्म से रिलेटेड कौन-कौन से अवार्ड्स हो, हो सकते हैं। तो आप मेरी वो करंट अफेयर लास्ट ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस वो वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको थोड़ा सा अनुमान लग जाएगा कि कैसे कैसे करंट अफेयर में क्वेश्चन आते हैं, तो वो आप उसमें देख सकते हैं। मेरे लास्ट ईयर करंट अफेयर का एक वीडियो डला होगा। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ललिता श्रीनिवासन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव है, hill stations have a cool pleasant weather during the summer month. Summer month में कूल प्लीजेंट वेदर होता है हिल स्टेशन में। ऐसा क्यों? क्योंकि हिल स्टेशन जो भी होगा वो हाई अल्टीट्यूड पे होगा, ज़मीन से ऊपर। जितना ऊपर जाएंगे पहाड़ों में उतना ही ठंड ज़्यादा होती है। जो समुद्र के पास रहेगा वहाँ ह्यूमिडिटी रहेगी, गर्मी रहेगी पूरा साल। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following country was the host country for 2023 world environment day celebration. तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेशन हर साल इनका इवेंट होता है। तो ये कौन से देश ने करवाई थी? कोटली डी लिवोरे ने कराया था। यहाँ ये इनका होस्ट प्लेस था। हालांकि मेन जो चीज़ अब की बार होस्ट का आपके जो ओलंपियाड में आ सकता है वो है कि अभी ओलंपिक कहाँ हुए थे। तो अभी ये फ्रांस में ओलंपिक हुए थे, इसकी कैपिटल पेरिस है और यहाँ एफिल टावर भी है, तो ये सबको पता होना चाहिए। और ये तो ओलंपिक हो गया, उससे related T twenty world cup अभी इंडिया जीता था, ये कौन से कंट्री में हुआ था। उससे पहले ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था जो ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, वो इंडिया में हुआ था। और ये टी ट्वेंटी शायद इंग्लैंड में कि अफ्रीका में हुआ था, वो भी आपको देखना है। उसके बाद question number seven, name the largest and smallest country in the world. तो लार्जेस्ट कौन सी है? रसिया, और स्मॉलेस्ट कौन सी है? Vatican City. ये चाइना एंड इंडिया बिल्कुल गलत हो गया, हो गया क्योंकि इंडिया तो सेवन नंबर पे है, चाइना शायद थर्ड या फोर्थ में है। तो लार्जेस्ट सेवन में इंडिया आता है, तो लार्जेस्ट सेवन तक आपको पता होनी चाहिए। रसिया, कनाडा, यूएसए, चाइना, शायद ये कुछ ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया ऐसे हैं कुछ। उसके बाद question number eight, given image is the flag of, ये कौन से देश का झंडा है? तो क्वेश्चन नंबर एट ये न्यूजीलैंड का झंडा है, कीवीज बोलते हैं इनको। और आपको कम से कम जो फेमस और पावरफुल कंट्रीज हैं टेन और फिफ्टीन, इनका फ्लैग आपको देख लेना है, जिसमें यूएसए हो गया, चाइना हो गया, जापान हो गया, इंग्लैंड हो गया, Russia, France, Spain, India, Australia, इनका फ्लैग आपको पता होना चाहिए, और कनाडा भी। तो ये क्योंकि बहुत इनका वर्ल्ड में नाम है इन कंट्रीज़ का, इनका फ्लैग, कंट्री, कैपिटल और करेंसी आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद अचीवर सेक्शन, इसका वैसे तो पाँच फाइव क्वेश्चन आएगा बट इधर टू ही है, तो देख लेते हैं कैसा क्वेश्चन है। The first full length silent Indian picture, पहले जो फिल्में होती थी उनमें आवाज़ नहीं होती थी, वो बिल्कुल चुपचाप साइलेंट होती थी वो मूवी। तो वो कौन सी मूवी थी इंडिया में? राजा हरिश्चंद्र। बाद में इसको जब इतनी टेक्नोलॉजी उस टाइम नहीं थी, बहुत पुराने समय की बात है, जब टेक्नोलॉजी आई तब इनको लैंग्वेज भाषा में बोल के बताया गया था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, यहाँ मैं आपको टेन क्वेश्चन ही कराऊंगा। तो देखिए, which of the following is not in the wonders of the world. तो सभी को पता है there are seven wonders in the world, तो उसमें आपको सेवन का सेवन पता होना चाहिए। जैसे इधर तो पूछा है कि पिरामिड एट चिचेन इट्जा, तो ये होता है, हाँ है। पेट्रा बिल्कुल है इसमें सेवन वंडर्स में। क्रिस्ट the Redeemer ये भी है। कुतुब मीनार नहीं है। इंडिया से क्या है? इंडिया से ताजमहल है। तो ये आपको पता होने चाहिए कि कौन सा सेवन वंडर्स में आता है। और उस, उसके बाद बात करेंगे तो the great wall of China आता है, the great wall of China. उसके बाद The Colosseum आता है जो इटली में है, C O L O double S E M, the Colosseum. और एक मोचू पिचू, ये कुछ ऐसे हैं जो रोम में है, वो आता है पेरू में, सॉरी। तो ये था हमारे पास सैंपल पेपर था, ये एस ओ एफ ओलंपियाड वालों ने भेजा था। तो इसमें इनसे रिलेटेड ही ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। और बाकी मैं और प्रैक्टिस के लिए आपको बताया हूँ कि मेरे लास्ट ईयर जो प्रीवियस ईयर के मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में पड़े हैं, वहाँ से आप क्वेश्चन देख सकते हैं। और बाकी क्या-क्या चीज़ें हैं मैंने बताया, नेशनल अवार्ड्स आप देखेंगे, डिफरेंट कंट्रीज़ का कैपि-, ये देखेंगे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जैसे टेनिस हो गया और ओलंपिक का बहुत ज़्यादा आपकी बार दो तीन क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जी ट्वेंटी के बारे में पूछा जा सकता है, जी ट्वेंटी कहाँ हुआ था क्योंकि लास्ट ईयर पूछा था, तो अभी हुआ था ये शायद इटली में हुआ था। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो गया, ओडीआई वर्ल्ड कप हो गया, और नेशनल अवार्ड जितने भी हैं, फिल्म फेयर अवार्ड, वो सब आपको देखने हैं, तो आपका करंट अफेयर दस नंबर का आराम से हो जाएगा। और बाकी भी अगर चीज़ें तीन चार वो प्रीवियस ईयर पेपर आप देख लेंगे तो आपका हेल्प हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मेरे चैनल को आप प्लीज़ एक बार अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप दोबारा इसको चला के जब ऐड आती है तो उसको ऐड को पूरी को चलने दें, साइड में रख दें, दोबारा से चला के, और ऐड पूरी हो जाए तो बंद कर सकते हैं। Thanks for watching this video.
क्या?
पा।